दोस्तों आज हम जा रहे हैं मीडगंज का रेल्वे स्टेसन दोस्तों हम पहुच चुके हैं रेल्वे स्टेसन और दिखाता हुँ आपको अंदर का नजारा यह नगर्यास सादा आए दो को अंदर चलते हैं और दिखाते हैं आगे का माहौल कि यह दोस्तो जाने आपको और भापशन का नाव किसे रखा गया क्या रखा गया क्यों रखा गया सारी चीज में आपको यह जानकाई दूंगा दोस्तों यह मिर्गंज का रेलवे स्टेशन है पर यह नगरिया साधात नाम से जाना जाता है और यह क्यों जाना जाता है इस नाम से मैं आपको यह जानकारी दूंगा आज यह है दोस्तों मीर्गंज का रेलवे इस्टेशन जिसको जाना जाता है नगरिया साधाद के नाम से यह देखिए उस्तर रेलवे नगरिया साधाद यानि की एक कस्वा मीर्गंज जो बरेली में पड़ता है मिलक रामपुर के बीच में रस्वा मीर्गंज उसका रेलवे इस्टेशन है यह नगरिया साधाद नाम से जाना जाता है उस्तों मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ यह बाबा है मेरे साथ में और यह मीर्गंज नाम से ही पहले इस्टेशन थी लेकिन ये मीरगंज बदलकर नगरिया साधात क्यों रखा गया इसका नाम ये बाबा से पूँश्ता हूँ में उनकी जुबानी कि ये इनको बाबा को सब पता है क्योंकि इसको काफी करीब 50 साल की लगबग हो चुका है तो यह हमको तो पता नहीं रहाएजाएं लेकि बाबा को बता यहां बदा के वहां बद यहां बदा घ़ें आप्याटान से इस वाहरा है अई अज़ेज़ें अचछा नगयासादादा के जो पाइज लेसंस खया एकुछ नहें आ बदमास को भगा दिया मिली यहां आने से और आपने पूरी जानकाई दी बहुत जनवाद आपका कि तो दोस्तों ये आपने सुना कि यह भी मिखनी नाम से था पहले इस्टेशन। लेकिन अब मिखन से बदल कर ये नगरियसादाद क्यों रखा गया कि यहां पर जो इसमाश्टर से उनसे विबाद हो गया था किसी का तो तो उन्होंने बदमास लगा दिया यहां तो उन बदमासों को हटाने के लिए उन बदमासों को हटाने के लिए यहां जो नगरिया साधाद नाम का गाउं है वहां से वहां कुछ लोग जो सहीद हुए थे उनके आपर कुछ लेसंसी बंदूगे थी जो उनको 11 बंदूगे थी तो उन लोगों ने यहां आकर इसको बचाया उन बदमासों को भगाया तो यह मिरगज नाम से बदलकर इस्टेशन यह नगरिया साधाद इस्टेशनल रखा गया है तो यह नगरिया साधाद के नाम से इसलिए जाना जाता है और जो यह जानकारी मेरे को मिली दोस्तों वो मैं अगली नई वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार